हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर लोगसभा सीट पर 1998 से बीजेपी ने दो उप्चुनावों सहित लगातार आठ बार जीत दर्च की है इस सीट से केंद्रिय सूचना और प्रसारण मंतरी अनुराक ठाकुर मौजूद असांसद है में 2008 से हमीरपुर से लगातार चार बार जीत चुके है बीजेपी के वरिष्ट नेता और हिमाचल प्रदेश के पूर्व मुख्य मंतरी प्रेम कुमार धूमल के बेटेई अनुराक ठाकुर को हमीरपुर लोकसभा सीट पर लगातार पांचवी वर जीत का पूरा भरूसा है हाला कि कॉंग्रेस हमीरपुर को रेल लिंक ना मिलने का जिम्मेदार बीजेपी को ठहराती है वही अनुराक ठाकुर का कहना है कि कई दूसरी ट्रेने अब हिमाचल प्रदेश को देश के बाकी हिस्सों से जोड़ती है वही बीजेपी कारेकरताओं को भरोसा है कि उनकी पार्टी हिमाचल प्रदेश की चारों लोकसवा सीट जीतेगी वैराजी सवा चुनाव के दौरान हुई क्रॉस वोटिंग का जिक्र करते हुए कॉंग्रेस की भीतर चल रही अंदरूनी लड़ाई का हवाला भी देते हैं इस क्रॉस वोटिंग की वजह से बीजेपी के हर्ष महाजिन की खिलाफ कॉंग्रेस के अभिशेक मनु सिंग्वी की हार हुई थी हमीरपूर के लोगों के लिए इलाके में बेरूसकारी बड़ी चिंता है उनका मानना है कि राचे और केंदर सरकार को रोजगार के मौके बनाने की ओर जादा ध्यान देना चाहिए यहां पर रोजगार की कमी है यहां पर द्योग लगने चाहिए यहां पर जैसे बाहर हम मैं लोगों को रोजगार के लिए बद्धी जाना पड़ता है बाहर जाना कि यहां का युवा रोजगार करने के लिए बहार में जा सके यहां भी युवां को रोजगार मिल सके माना जा रहा है कि कॉंग्रेस भी बेरोजगारी के मुद्दे को खास तोर पर उठाएगी पार्टी अपने कैम्पेइन शुरू कर रही है हाला कि उसने अब तक हमीरपुर लोकसवा सीट से अपने उमीदवार के नाम का एलान नहीं किया है सबसे पहले तो युवां को सबसे पहले तो रोजगार चाहिए साथ में महंगाई कम होनी चाहिए कुछ वोटरों को ये भी लगता है कि हमीरपुर को एजुकेशन हब के तौर पर पहचान मिल सकती है लेकिन इसे लेकर कोशिशे की ही नहीं गई जो पूरे मात्यल का एक सेंटर फिलिस है और इसमें पूरी स्टेट से लोग जो आते हैं और मिरपुर सेंटर जो एक एजुकेशन हरु के नाम से जाना जाता है तो इस के लिए जो हमारे संसद है हिमाचल प्रदेश में लोकसवा चुनाव अंतिम चरण में एक जून को होंगे वोटो की गिंती चार जून को होगी